नमस्कार साथियों, मैं आशीष शर्मा एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने ही Kavya Classes के YouTube channel पर। साथियों, आज हम एक नए वीडियो के साथ आपके सामने पेश हो रहे हैं। दोस्तों, आज हम राजस्थान एकीकरण को आगे पढ़ेंगे। जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, हम पहला चरण पढ़ चुके थे और दूसरा चरण पढ़ चुके थे। उसी क्रम में आज हम एक नया वीडियो लेकर आपके सामने आ रहे हैं। आज हम राजस्थान एकीकरण का तीसरा और चौथा चरण एक साथ पढ़ेंगे। क्लियर दोस्तों, आज हम राजस्थान एकीकरण का तीसरा चरण और चौथा चरण एक साथ पढ़ेंगे दोस्तों। अच्छा दोस्तों, करते हैं शुरू। एक बार आपका फिर स्वागत करता हूं और हो जाइए शुरू दोस्तों राजस्थान एकीकरण को पढ़ने के लिए। आज का हमारा टॉपिक है राजस्थान एकीकरण का तीसरा चरण। ठीक दोस्तों, समझना अच्छी तरह। दोस्तों, पूछा जाए आपसे कि राजस्थान एकीकरण का तीसरा चरण क्या कहलाता है, तो आप क्या बताओगे? संयुक्त राजस्थान संघ। क्लियर दोस्तों, पूछा जाए कि राजस्थान एकीकरण के तीसरे चरण को क्या कहा जाता है, तो आप क्या बताओगे? संयुक्त राजस्थान संघ। अच्छा, फिर बात आए कि जो तीसरा चरण है इसका निर्माण कब हुआ था, तो आप क्या बताओगे? 18 अप्रैल 1948। दो बातें क्लियर। पहली बात तो क्या क्लियर हुई कि राजस्थान एकीकरण का तीसरा चरण क्या कहलाता है? संयुक्त राजस्थान संघ। बनाया कब गया था? 18 अप्रैल 1948। अच्छा मित्रों, देखो बात आती है कि राजस्थान एकीकरण के तीसरे चरण में, मतलब संयुक्त राजस्थान संघ में कितनी रियासतें थी, तो पूछा जाएगा क्या बताओगे आप? 10। कितने बताओगे? 10। समझना अच्छी तरह। यहां से एक प्रश्न निश्चित आता है कि कौन से चरण में कितनी रियासतें थीं, आपको याद होना चाहिए। क्लियर? हालांकि मैंने पहले बता भी रखा था आपको वीडियो में कि किस चरण में कितनी रियासतें थीं। तो राजस्थान एकीकरण के तीसरे चरण में कुल मिलाकर 10 रियासतें थीं। अच्छा, फिर बात आती है कि ये 10 रियासतें कैसे बनी। बात आए और प्रश्न पूछ लिया जाए कि 10 रियासतें कैसे बनी, तो दोस्तों आप क्या बताओगे कि पूर्व राजस्थान संघ में कितनी रियासतें? 9। पूर्व राजस्थान संघ में कितनी रियासतें दोस्तों? 9। तो हमने क्या किया कि पूर्व राजस्थान संघ की इन 9 रियासतों में क्या मिला दिया? उदयपुर। पूर्व राजस्थान संघ की 9 रियासतों में क्या मिला दिया? उदयपुर। और हमने पूर्व राजस्थान संघ की 9 रियासतों में उदयपुर को मिलाकर क्या बना दिया? संयुक्त राजस्थान संघ। एकदम क्लियर, समझ जाना। कभी कभी कैसे क्वेश्चन बनते हैं कि पूर्व राजस्थान संघ प्लस उदयपुर, तो आपका आंसर क्या होगा? संयुक्त राजस्थान संघ। समझ गए दोस्तों, तीन बातें क्लियर। पहली बात कि जो तीसरा चरण है उसका नाम क्या बताओगे आप? संयुक्त राजस्थान संघ। कब बना? 18 अप्रैल 1948।
अच्छा रियासतें कितनी बताओगे? दस। अच्छा दस कैसे बनी? पूर्व राजस्थान संघ प्लस उदयपुर बराबर क्या बन जाएगा? संयुक्त राजस्थान संघ। अच्छा अगली बात पूछा जाए कि जो तीसरा चरण था इसकी राजधानी क्या थी, तो आप क्या बताओगे? उदयपुर। अर्थात संयुक्त राजस्थान संघ की राजधानी का नाम उदयपुर। प्रश्न पूछा जाएगा आपसे कि संयुक्त राजस्थान संघ के मतलब एकीकरण के तीसरे चरण के राज प्रमुख कौन थे, तो आप क्या बताओगे? उदयपुर के महाराणा भूपाल सिंह। उदयपुर मतलब मेवाड़ रियासत, तो उदयपुर अर्थात मेवाड़ रियासत के महाराणा भूपाल सिंह को बनाया गया था एकीकरण के तीसरे चरण का राज प्रमुख। समझ जाओगे ना? चार बातें क्लियर, अच्छी तरह समझ आना। तीसरे चरण का नाम क्या बताओगे? संयुक्त राजस्थान संघ। अच्छा कब बना? 18 अप्रैल 1948। अच्छा रियासतें कितनी? 10। अच्छा 10 कैसे बनी? पूर्व राजस्थान संघ प्लस उदयपुर। अच्छा पूछा जाएगा राजप्रमुख कौन होगा? महाराणा भूपाल सिंह। राजधानी का नाम क्या बताओगे? उदयपुर। अच्छा पूछा जाए कि उपराज प्रमुख कौन बना, तो आप क्या बताओगे? Kota के महाराव भीम सिंह। कौन बने दोस्तों? Kota के महाराव भीम सिंह क्या बनाए गए? उपराज प्रमुख। राज प्रमुख तो महाराणा भूपाल सिंह और उपराज प्रमुख कौन हो गए? Kota के महाराणा भूपाल सिंह। फिर पूछ लिया जाए आपसे कि जो तीसरा चरण था इसका प्रधानमंत्री किसे बनाया गया, तो आप क्या बताओगे? माणिक्य लाल वर्मा। किसे बनाया गया दोस्तों? माणिक्य लाल वर्मा को। और दोस्तों देखो यहां से एक क्वेश्चन पूछा जाता है अक्सर कि माणिक्य लाल वर्मा कहाँ के थे, तो दोस्तों जो माणिक्य लाल वर्मा है ना, ये कहाँ के निवासी थे? बिजोलिया के। बिजोलिया राजस्थान इतिहास में अपनी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रखता है दोस्तों, ध्यान रखना। बिजोलिया किसान आंदोलन, इसलिए बिजोलिया को जाना जाता है। बिजोलिया शिलालेख, इसलिए बिजोलिया को जाना जाता है। और तो दोस्तों बिजोलिया से तीन प्रश्न हमेशा राजस्थान इतिहास में पूछे जाते हैं। एक तो बिजोलिया किसान आंदोलन को लेकर, एक बिजोलिया शिलालेख को लेकर, और एक दोस्तों प्रश्न पूछा गया था एक बार कि बिजोलिया का संस्थापक कौन है, तो आपका आंसर क्या होगा? अशोक परमार। और पूछा जाए कि अशोक परमार कहाँ का था, तो जगमेर भरतपुर का था। एकदम क्लियर, समझना अच्छी तरह कि जो संयुक्त राजस्थान है, जो तीसरा चरण है, उसके प्रधानमंत्री कौन बनाए गए? माणिक्यलाल वर्मा। अच्छा, माणिक्यलाल वर्मा कहाँ के थे? बिजोलिया के। तो पूछ लिया जाए कि बिजोलिया हमारे जीके में कहाँ कहाँ काम आएगा, तो पहली बात बिजोलिया किसान आंदोलन, जो कि राजस्थान का सबसे बड़ा अहिंसात्मक किसान आंदोलन था, सब जानते हैं।
बिजोलिया शिलालेख से क्वेश्चन बनता है, सब जानते हैं। और एक प्रश्न बनता है कि बिजोलिया का संस्थापक कौन था? तो अगर पूछ लिया जाए कि बिजोलिया का संस्थापक कौन था तो क्या बताओगे? अशोक परमार। और पूछा जाए कि अशोक परमार कहाँ का था? जगमेर भरतपुर का। एकदम क्लियर दोस्तों, यहाँ तक समझ जाओगे दोस्तों अच्छी तरह। अगली बात पूछा जाएगा कि जो तीसरा चरण है, जो संयुक्त राजस्थान संघ है, इसका उद्घाटन किसने किया? तो आप क्या बताओगे? देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। समझ जाओगे ना? समझना, पूछा जाए कि राजस्थान एकीकरण के तीसरे चरण का मतलब कि संयुक्त राजस्थान संघ का उद्घाटन किसने किया, तो आप क्या बताओगे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। एकदम क्लियर। अच्छा, पूछा जाए कि ये उद्घाटन किस दुर्ग में किया गया था, तो दोस्तों ध्यान रखना कोटड़ा दुर्ग में किया गया था। कहां किया गया था? कोटड़ा दुर्ग में। समझ जाओगे क्या? उद्घाटन करने वाला कौन? पंडित जवाहरलाल नेहरू। कहां किया गया? कोटड़ा दुर्ग में। और पूछा जाए कि कोटड़ा दुर्ग कहां आता है, तो आप क्या बताओगे? ये आता है उदयपुर में। कहां आता है दोस्तों ये? उदयपुर में। एकदम क्लियर। देखो क्वेश्चन को थोड़ा उल्टा करके समझना। क्वेश्चन आ जाए कि निम्न में से राजस्थान एकीकरण का वह कौन सा चरण है जिसका उद्घाटन देश के प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया था, तो आपका आंसर क्या होगा? तीसरा चरण, मतलब संयुक्त राजस्थान संघ। समझ गए अच्छी तरह? चलो एक बार मैं फिर रिवाइज करा देता हूं अच्छी तरह, फिर हम आगे चलते हैं। एकदम क्लियर समझना। राजस्थान एकीकरण के तीसरे चरण का नाम क्या बताओगे आप? संयुक्त राजस्थान संघ। अच्छा, कब बनाया गया तो क्या बताओगे? 18 अप्रैल 1948। रियासतें कितनी बताओगे? 10। अच्छा साहब, आपके 10 रियासतें कैसे बनेगी? पूर्व राजस्थान संघ की 9 रियासतों में क्या मिलाया? उदयपुर, और क्या बना दिया गया? तीसरा चरण। एकदम क्लियर। यहां से प्रश्न ध्यान रखना, वो पूछेगा आपसे एग्जामिनर, पूर्व राजस्थान संघ प्लस उदयपुर बराबर संयुक्त राजस्थान संघ। एकदम क्लियर। इन रियासतों की संख्या को ध्यान रखना, यह हमेशा पूछी जाती है। एकदम क्लियर। अच्छा, राजधानी का नाम क्या बताओगे? उदयपुर। राजप्रमुख क्या बताओगे? महाराणा भूपाल सिंह। अच्छा, महाराणा भूपाल सिंह कहाँ के थे दोस्तों? मेवाड़ के। अच्छा, उपराजप्रमुख क्या बताओगे? Kota के महाराव भीम सिंह। एकदम क्लियर। प्रधानमंत्री क्या बताओगे? माणिक्यलाल वर्मा। अच्छा, माणिक्यलाल वर्मा का कहाँ के थे? बिजोलिया के। ठीक, बिजोलिया से आपको तीन बातें याद रखनी है, बिजोलिया किसान आंदोलन, बिजोलिया शिलालेख और बिजोलिया का संस्थापक। और बिजोलिया का संस्थापक कौन था?
अशोक परमार। अच्छा, अशोक परमार कहाँ के थे? जगमेर भरतपुर। अच्छा, क्वेश्चन पूछा जाए कि राजस्थान एकीकरण का वह कौन सा चरण है जिसका उद्घाटन देश के प्रधानमंत्री ने किया? तीसरा चरण किसने किया? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। और किस दुर्ग में किया? कोटड़ा दुर्ग में किया। तो दोस्तों ये तो था राजस्थान एकीकरण का तीसरा चरण। अब हम पढ़ते हैं चौथा चरण एक साथ, समझना। तीसरा क्लियर हो गया ना आपका भैया, एकदम क्लियर। चलो आगे। अब बात आती है कि जो राजस्थान एकीकरण का चौथा चरण है इसका नाम क्या होगा? तो आप क्या बताओगे? वृहद राजस्थान संघ। क्या नाम बताओगे? वृहद राजस्थान संघ। राजस्थान एकीकरण के चौथे चरण का नाम क्या बताओगे आप? वृहद राजस्थान संघ। एकदम क्लियर। अच्छा, पूछा जाएगा कि जो वृहद राजस्थान संघ है ये कब बनाया गया था? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। कब बनाया गया था दोस्तों? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। एकदम क्लियर। तो दोस्तों ध्यान रखना, इस 30 मार्च से एक क्वेश्चन बनता है, 30 मार्च से एक क्वेश्चन बनता है जो आप सभी को याद है। राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? 30 मार्च। भैया राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? 30 मार्च। फिर बात आती है कि 30 मार्च को राजस्थान दिवस क्यों मनाया जाता है? बात आए कि 30 मार्च को राजस्थान दिवस क्यों मनाया जाता है, तो आप क्या बताएंगे कि चूंकि 30 मार्च को राजस्थान की 19 रियासतों में से 30 मार्च को राजस्थान की 19 रियासतों में से 14 रियासतों का एकीकरण किया जा चुका था। मतलब राधे राजस्थान का दो तिहाई एकीकरण हो चुका था, इसलिए इस दिन निर्णय लिया गया था कि भविष्य में जब ये 19 रियासतें एक हो जाएगी तो इस प्रदेश का नाम क्या रखा जाएगा? राजस्थान। और इसी कारण प्रतिवर्ष 30 मार्च को क्या मनाया जाता है? राजस्थान स्थापना दिवस। क्लियर। फिर पूछा जाए कि राजस्थान एकीकरण के चौथे चरण में कुल कितनी रियासतों का एकीकरण हुआ? 14 का। कितनी का हुआ दोस्तों? 14 का। समझ जाओगे ना अच्छी तरह? सब समझना। देखो, तीसरे में कितनी रियासतें थी? 10, तो चौथे में कितनी हो गई? 14। मैं एक बार फिर कह रहा हूं, अच्छी तरह समझना, एग्जामिनर यहां से क्वेश्चन पूछता है कि कौन से चरण में कितनी रियासतें थी, आपको याद होना चाहिए अच्छी तरह। जब मैं वीडियो का एंड करूंगा तो आपको बताऊंगा, एक बार फिर बता दूंगा मैं आपको कि किस चरण में कितनी रियासतें थी। हाँ, तो चौथे चरण में कितनी रियासतें थी? 14। अच्छा, 14 बनी कैसे? बहुत आसान।
हमने तीसरा पढ़ा ना अभी, संयुक्त राजस्थान संघ। तो इस संयुक्त राजस्थान संघ में कितनी रियासतें थी? दस। और दस में हमने क्या मिला दी? चार रियासतें। कौन कौन सी? जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर और बीकानेर। जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर और बीकानेर। मतलब संयुक्त राजस्थान संघ की दस रियासतों में जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर को मिलाकर क्या बनाया गया था? वृहद राजस्थान संघ। देखो दोस्तों, फिर समझना, पूर्व राजस्थान संघ प्लस उदयपुर तो क्या बनेगा? संयुक्त राजस्थान संघ। और संयुक्त राजस्थान संघ प्लस जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर क्या बन जाएगा आपके? वृहद राजस्थान संघ। क्लियर? आगे चले, समझना। राजधानी का नाम क्या बताओगे? जयपुर। राजप्रमुख का नाम क्या बताओगे? एसएमएस। आजकल एसएमएस बहुत कॉमन वर्ड है। एसएमएस मतलब सवाई मानसिंह द्वितीय। पूछा जाए कि साहब आपके राजप्रमुख कौन बनेंगे तो आप क्या बताओगे? सवाई मानसिंह द्वितीय। समझ जाओगे ना? राजस्थान एकीकरण के चौथे चरण के राजप्रमुख कौन बनाए गए थे? सवाई मानसिंह द्वितीय। अच्छा, ये किस रियासत के थे दोस्तों? जयपुर के। एकदम क्लियर। अब समझना अच्छी तरह, सवाई मानसिंह द्वितीय जो राजस्थान के राजप्रमुख बने वो कब बने? 1949 में। समझना कि जो सवाई मानसिंह सेकंड हैं ये राजस्थान के या वृहद राजस्थान के राजप्रमुख कब बने? 1949 में। और राजस्थान का एकीकरण कब संपन्न हुआ? 1956 में। समझ गए ना भाई? ये कब बने साहब आपके राजप्रमुख? 1949 में। अच्छा, राजस्थान का एकीकरण कब संपन्न हुआ? 1956 में। तो मतलब 1949 से लेकर 1956 तक राजस्थान के राजप्रमुख कौन रहेंगे? सवाई मानसिंह द्वितीय। और यहां से बनता है एक क्वेश्चन, और क्वेश्चन क्या बनता है? राजस्थान का राजप्रमुख किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन बनता है दोस्तों, रट लेना अच्छी तरह। और हमेशा स्टूडेंट इस क्वेश्चन में गलती करते हैं। वो क्या करते हैं कि जब एग्जामिनर पूछता है कि राजस्थान का राजप्रमुख किसे कहा जाता है, तो बच्चे अक्सर क्या करते हैं कि राजस्थान एकीकरण के प्रथम राजप्रमुख को आंसर लगा देते हैं। नहीं, अगर क्वेश्चन आ जाए कि राजस्थान का राजप्रमुख या राजस्थान का आजीवन राजप्रमुख किसे कहा जाता है, तो आंसर क्या लगाओगे? सवाई मानसिंह द्वितीय। क्या लगाओगे दोस्तों? सवाई मानसिंह द्वितीय। वृहद राजस्थान संघ के राजप्रमुख कौन? सवाई मानसिंह द्वितीय। राजस्थान के राजप्रमुख कौन? सवाई मानसिंह द्वितीय। राजस्थान के आजीवन राजप्रमुख कौन? सवाई मानसिंह द्वितीय। एकदम क्लियर। अच्छा, पूछा जाएगा कि वृहद राजस्थान संघ का महाराज प्रमुख किसे बनाया गया, तो आप क्या बताओगे? मेवाड़ के शासक कौन? महाराणा भूपाल सिंह। एकदम क्लियर। अब देखो, 1949 से लेकर 1956 तक तीन चीजें चेंज नहीं होगी। एक तो क्या चेंज नहीं होगा अब? राजधानी। एक क्या चेंज नहीं होगा? राज प्रमुख। और एक क्या चेंज नहीं होगा? महाराज प्रमुख। समझना, उन्नीस सौ उनचास से लेकर 1956 तक अब तीन चीजों में परिवर्तन नहीं होने जा रहा है। एक तो राजधानी परिवर्तित नहीं होगी, कब से? 1949 से। राज प्रमुख परिवर्तित नहीं होंगे, महाराज प्रमुख परिवर्तित नहीं होंगे। तो इसका मतलब आजीवन राज प्रमुख तो कौन? सवाई मानसिंह सेकंड। और आजीवन महाराज प्रमुख कौन? महाराणा भूपाल सिंह। समझ जाओगे ना? राज प्रमुख का नाम आए तो सवाई मानसिंह और महाराज प्रमुख का नाम आए तो महाराणा भूपाल सिंह। एकदम क्लियर। अच्छा, पूछा जाएगा कि राजस्थान के चौथे चरण के राव भीम सिंह, दोस्तों ये जो उपराज प्रमुख है वो कौन होंगे दोस्तों? महाराव भीम सिंह। और दोस्तों जो महाराव भीम सिंह हैं ये कहाँ के होंगे दोस्तों? Kota के। एकदम क्लियर दोस्तों। तो अब देखो उपराज प्रमुख कौन होंगे? महाराव भीम सिंह कहाँ के? Kota के। अच्छा, प्रधानमंत्री कौन होंगे? हीरालाल शास्त्री। अच्छा, हीरालाल शास्त्री कहाँ के हैं दोस्तों? जोबनेर। और जोबनेर कहाँ आता है? जयपुर में। एकदम क्लियर। अच्छा, प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री हो गए। उपराज प्रमुख कौन हो गए? भीम सिंह। कहाँ के हो गए? Kota के। फिर पूछा जाए कि राजस्थान एकीकरण के चौथे चरण का उद्घाटन किसने किया, तो आप क्या बताओगे? देश के पहले गृह मंत्री सरदार पटेल ने किया। किसने किया दोस्तों? देश के पहले गृह मंत्री सरदार पटेल ने किया। अच्छा, किस दुर्ग में किया दोस्तों? जयगढ़ दुर्ग में। कहाँ किया दोस्तों? जयगढ़ दुर्ग में, जो कि जयपुर में आता है। एकदम क्लियर। अच्छा, एक बार फिर रिवाइज करते हैं अच्छी तरह। राजस्थान एकीकरण के चौथे चरण का नाम वृहद राजस्थान संघ। कब बनाया गया? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास। रियासतें कितनी? चौदह। अच्छा, चौदह कैसे बनी? तीसरे चरण मतलब संयुक्त राजस्थान संघ में क्या मिला दिया? जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर और बीकानेर। और क्या बना दिया? चौथा चरण। राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? 30 मार्च को। राजधानी जयपुर। आजीवन राज प्रमुख सवाई मान सिंह, आजीवन महाराज प्रमुख महाराणा भूपाल सिंह, उपराज प्रमुख भीम सिंह। कहाँ के थे? Kota के। अच्छा, प्रधानमंत्री कौन होंगे? हीरालाल शास्त्री। उद्घाटन कौन करेंगे? सरदार पटेल। किस दुर्ग में? जयगढ़ दुर्ग में। एकदम क्लियर दोस्तों, समझ गए अच्छी तरह। तो दोस्तों आज हमने पढ़ा है राजस्थान एकीकरण का तीसरा चरण और चौथा चरण। उम्मीद करता हूं, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको हमारा ये प्रयास सार्थक लगा होगा। अगर दोस्तों आपको हमारा प्रयास सार्थक लग रहा हो, आपको लग रहा हो कि हम आपके भविष्य की नींव बन सकते हैं तो प्लीज आप अधिक से अधिक संख्या में अपने दोस्तों तक Kavya Classes के वीडियो को share करें, अपने दोस्तों को प्रेरित करें Kavya Classes के वीडियो को Like करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए और share करने के लिए तथा subscribe करने के लिए। दोस्तों, हम आगे की क्लास में पढ़ेंगे राजस्थान एकीकरण का पांचवा, छठा और सातवां चरण। धन्यवाद दोस्तों। उपराज।